अगर आप लोगों ने ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग किसी भी लैंग्वेज में करी है, इसके बारे में सुना है, तो आपको कंस्ट्रक्टर के बारे में मालूम होगा। अगर नहीं मालूम तो आप लोगों को बताना चाहूंगा कि कंस्ट्रक्टर एक ऑब्जेक्ट को बनाने में मदद करते हैं। कभी-कभी हम लोग कुछ आर्ग्यूमेंट्स पास करके ऑब्जेक्ट्स बनाना चाहते हैं और ऐसे में कंस्ट्रक्टर कुछ इनिशियलाइजेशन करने में हमारी हेल्प करते हैं। एग्जैक्टली क्या सिंटेक्स होता है, underscore underscore init dunder method क्या होता है, ये सब कुछ देखने वाले हैं इस वीडियो में। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, लेट्स गेट स्टार्टेड। सो पिछले वीडियो में हम लोगों ने अपनी एक पहली क्लास बनाई थी। हमने देखा था कि क्लासेस क्यों यूज़ करना है, कैसे यूज़ करना है। अब हम लोग देखेंगे कंस्ट्रक्टर को, जो कि एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। पिछले वीडियो में कुछ कमेंट्स आए थे जिसमें लोगों ने कहा था कि यार कंस्ट्रक्टर के बारे में आपने नहीं बताया, बट कंस्ट्रक्टर के बारे में मुझे इस वीडियो में बताना था। तो मैंने आप लोगों को जो तरीका बताया था क्लास पर्सन क्रिएट करने का, वो तरीका अपनी जगह ठीक है, बट मैं यहाँ पर आप लोग को और बेहतर तरीका बताऊंगा। मैंने यहाँ पर क्या किया था, मैंने कहा था कि भाई नेम को ले लो हैरी, और हमने ऑक्यूपेशन बनाई थी, और मैंने कहा था इसको ले लो डेवलपर, ठीक है। और इसके बाद एक हमने डेफ इन्फो करके इस क्लास के अंदर, मेक श्योर कि आप इस क्लास के अंदर रहें जब ये मेथड बना रहे हैं, तो ये इंडेंटेशन ज़रूरी है, फिर फंक्शन का इंडेंटेशन अपने आप दूसरा आएगा। तो मैं यहाँ पर एक एफ स्ट्रिंग करूँगा प्रिंट, और मैं कहूँगा कि, अ, सेल्फ डॉट नेम, और मैं करूँगा is a self dot O C C, ठीक है। और ऑब्वियसली मुझे यहाँ पर सेल्फ देना पड़ेगा। इसको एज अ रूल आप मान के चलोगे, कोई भी मेथड आप लिखोगे क्लास में, विथ फ्यू एक्सेप्शंस ऑब्वियसली, हम उन एक्सेप्शंस के बारे में बात करेंगे आगे, but in most of the cases कोई भी मेथड आप लोग लिखोगे तो उसको सेल्फ आर्ग्यूमेंट चाहिए ही चाहिए, ठीक है। जब आप कॉल करोगे तब सेल्फ आर्ग्यूमेंट देने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपको यहाँ पर सेल्फ देना ही देना है जब आप क्लास के अंदर डिफाइन कर रहे हो अपना मेथड, तो ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ, मान लो मैंने ए इज इक्वल टू यहाँ पर लिखा पर्सन, ठीक है। और अगर आप में से कई लोग Java C प्लस प्लस में से आ रहे हैं तो हमें न्यू कीवर्ड लगाने की ज़रूरत Python में नहीं पड़ती है। आप सीधे A is equal to person लिख सकते हो और आपकी जो ये ऑब्जेक्ट है बन जाएगा, ठीक है। अब मैं यहाँ पर कुछ ऐसे कर सकता हूँ, मैं कह सकता हूँ प्रिंट ए डॉट नेम, और मैं ऐसा करूँगा तो सिंपली मुझे क्या होगा कि जो हैरी है वो प्रिंट होकर मिल जाएगा। ए डॉट नेम ना करके, ए डॉट नेम को प्रिंट ना करके मैं directly A dot info method भी कॉल कर सकता हूँ और हैरी इज़ अ डेवलपर यहाँ पर जो है आ जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि हैरी इज़ अ डेवलपर जो है वो यहाँ पर आ गया, ठीक है। बढ़िया, हमने ये इस बारे में बात करी थी। बट मान लो कि मैं ए का नाम चेंज करना चाहता हूँ और मैं ए का नाम दिव्या करना चाहता हूँ, और दिव्या कौन है?
दिव्या बताता हूँ कौन है, एक मिनट, दिव्या एच आर है, ठीक है, दिव्या एच आर है, तो मैंने A dot name is equal to Divya और A dot O C C is equal to H R, ठीक है, यहाँ पर कर दिया। अब इसको मैं रन करूँगा तो Divya is A H R ये लिख कर आएगा यहाँ पर, ठीक है। बट मैं यहाँ पर हैरी और डेवलपर क्यों दे रहा हूँ, मतलब मैं एक तरीका चाहूँगा जिससे कि मैं ये इन्फॉर्मेशन दिव्या और एच आर कन्वीनियंट वे में पास कर पाऊँ इस क्लास को, इस क्लास को बता सकूँ कि ए क्लास, मैं इस क्लास को बता सकूँ कि ए क्लास पर्सन मैं तुम्हें देना चाहता हूँ दिव्या, क्या देना चाहता हूँ मैं तुम्हें दिव्या और एच आर एज आर्ग्यूमेंट्स, ठीक है, मैं तुम्हें दिव्या और एच आर देना चाहता हूँ एज आर्ग्यूमेंट्स और मैं चाहता हूँ कि तुम उसको नेम और ओ सी सी में स्टोर कर लो। तो मुझे अब ये करने की ज़रूरत नहीं है, मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ कंस्ट्रक्टर, और कंस्ट्रक्टर को लिखने के लिए हमें एक स्पेशल यहाँ पर कीवर्ड यूज़ करना पड़ता है, और ये जो सेल्फ वाला नियम है यहाँ भी यूज़ होता है। ये हम डंडर मेथड इसको कहते हैं, underscore underscore init underscore underscore एक स्पेशल मेथड है जो कि एक कंस्ट्रक्टर बनाने में हमको मदद करता है। इसके अंदर मैं क्या करूँगा, मैं सिंपली यहाँ पर लिखूंगा self dot name is equal to, और यहाँ पर मैं अगर नेम लिखूंगा तो मैं एक नेम आर्ग्यूमेंट पास कर सकता हूँ, but let me keep it simple. अभी अभी मैं जस्ट आपको इतना डाइजेस्ट करवाता हूँ कि ये क्या होता है। Hey I am a person, ठीक है, जब भी मैं A is equal to person कहूँगा, मतलब मुझे ये सब करने की ज़रूरत भी नहीं है, जब भी मैं A is equal to person कहूँगा और इसको रन करूँगा, hey I am a person यहाँ पर आ गया। इसका मतलब ये कंस्ट्रक्टर कॉल हो रहा है जब भी मैं एक ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ। क्या मैं बी नाम से एक और ऑब्जेक्ट बनाऊंगा तब भी ये कॉल होगा? लेट्स फाइंड आउट. मान लो मुझे मालूम ही नहीं कि होगा कि नहीं होगा, लेट्स फाइंड आउट. तो हाँ यार, जैसे कि आपने देखा दोनों बार ये कॉल हुआ, ठीक है, hey I am a person, hey I am a person. इसका मतलब समझे दया, इसका मतलब ये है कि hey I am a person यानी कि ये वाला जो मेथड है ये कॉल हो रहा है every time I am creating a new object out of this person class, ठीक है, समझ गए ना, बढ़िया यार। तो पर्सन क्लास हमने यहाँ पर बनाई और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि hey I am a person console में प्रिंट हुआ जब जब हमने पर्सन क्लास बनाई तब तक। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये मेथड तो भाई हमेशा इन्वोक होगा जब भी क्या बनाया जाएगा, एक ऑब्जेक्ट बनाया जाएगा। तो क्या मैं इस बात का फायदा उठाते हुए self dot name is equal to name और सेल्फ डॉट और self dot O C C is equal to O C C कर सकता हूँ? या मैं एक काम करता हूँ, self dot name is equal to N करता हूँ और इसको ये नेक्स्ट क्यों लिख दिया मैंने, एन लिखना था, ओ कर देता हूँ। और एन एंड ओ क्या है, एन एंड ओ दो आर्ग्यूमेंट्स है जो कि मैंने यहाँ पर पास किए, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं यहाँ पर कह दूंगा हैरी, और हैरी क्या है, एक आलसी डेवलपर। और दिव्या क्या है? दिव्या है एक मेहनती एचआर। कौन है? एक मेहनती एचआर जो कि सुबह पाँच बजे ऑफिस पहुंच जाती है और शाम को पाँच बजे तक रहती है, उसके बाद तक भी रहती है कभी कभी। अब देखो यहाँ पर हैरी और डेवलपर मैंने लिखा, दिव्या और एचआर लिखा, मैंने कुछ किया ही नहीं। Hey I am a person, hey I am a person, यानी कि ये वाला जो मेथड है इनिट मेथड है, कंस्ट्रक्टर मेथड है, वो इन्वोक हुआ, वो कॉल हुआ इसके लिए भी एंड इसके लिए भी, ठीक है। अब ज़रा ये देखते हैं कि ए डॉट इन्फो करूंगा और बी डॉट इन्फो करूंगा तो क्या दिव्या और हैरी की इन्फो सामने आएगी? हाँ, Harry is a developer, Divya is a H R. इसका मतलब समझे था, इसका मतलब ये हुआ कि ए के अंदर जो नेम था वो एज हैरी और बी के अंदर as name Divya, and at the same time A के अंदर O C C developer and B के अंदर ओ सी सी जो एच आर है वो आ गया। इसका मतलब कि जब मैं ये वाला फंक्शन कॉल कर रहा हूँ तो ये दोनों आर्ग्यूमेंट्स एन एंड ओ के फॉर्म में पास हो रहे हैं। अब आप कहोगे सेल्फ ये मतलब तीन आर्ग्यूमेंट्स ले रहा है, ये दो ले रहा है, तो यार जब आप A is equal to person ऐसे करते हो तो जो सेल्फ के फॉर्म में जो ऑब्जेक्ट है वो तो अपने आप पास हो जाता है, तो ये चीज़ ऑटोमेटिक होती है। आपको बस हैरी और डेवलपर लिखना है, वो एन एंड ओ के फॉर्म में आ जाएंगे, सेल्फ को इग्नोर करो, जिस तरह हमने इन्फो में किया था इग्नोर। अब एक चीज़ दिखाता हूँ आप लोग को मैं, अगर मान लो मैं यहाँ पर लिखूँ A is equal to, in fact मैं इसको C के साथ करके दिखाऊंगा, मैं यहाँ पर लिखूँ C is equal to person और इसको ऐसे ही रन कर दूँ मैं। अगर मैं इसको ऐसे ही रन कर दूँ तो देखो ये कह रहा है कि भाई जो ये इनिट मेथड है ना, ये दो पोजिशनल आर्ग्यूमेंट्स मिस कर रहा है, एन एंड ओ, समझ रहे हो, ये एन एंड ओ मिस कर रहा है। अब अगर मैंने वन टू थ्री लिख दिया यहाँ पर, ठीक है, मान लो मैंने लिखा पर्सन वन टू थ्री, तो पता है क्या होगा, तो ये मुझे एक एरर देगा, ये कहेगा कि भाई इनिट जो है वो तीन पोजिशनल आर्ग्यूमेंट्स लेता है, लेकिन आपने चार दे दिए। अब आप कहोगे मैंने तो तीन दिए हैं, एक दो और तीन, चार कहाँ दिए हैं? एक ऑटोमेटिकली पास हो रहा है, एक ऑटोमेटिकली पास हो रहा है, वो क्या है, सेल्फ के तौर पे सी पास हो रहा है। जब मैं C is equal to person लिखता हूँ तो सी ऑटोमेटिकली पास होता है इस पहला आर्ग्यूमेंट जो कि सेल्फ के रूप में जाता है। समझ रहे हो आप लोग इस बात को? ये थोड़ा सा आपको डाइजेस्ट करना पड़ेगा और आपको लगेगा कि यार मैंने तीन आर्ग्यूमेंट्स पास किए, पाइथन झूठ क्यों बोल रहा है? अरे भाई पाइथन झूठ नहीं बोल रहा है, ठीक है, झूठ आप बोलोगे अगर आप लोग ये कहोगे कि मैंने तीन पास किए हैं। हाँ ऐसा होता है, ठीक है, ये दुनिया ऐसी है। वन टू थ्री पास किया, आप कहोगे मैंने तीन किए, पाइथन बोलेगा नहीं तुमने चार किए पास, एक सेल्फ ऑटोमेटिकली पास हो रहा है, ठीक है, तो एक सेल्फ पहला आर्ग्यूमेंट ऑटोमेटिकली पास हो रहा है, तो दो आपको करने हैं पास बस, जिस तरह से मैंने यहाँ पर किया, एक हैरी एक डेवलपर। अब ये रूल है, ठीक है, ऐसा रूल क्यों बनाया गया, ज़रा सोचो। अगर मुझे ए को दोबारा पास करना पड़ता है यहाँ पर, ऑटोमेटिकली हो रहा है तो अच्छा ही है ना, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग ध्यान में रखो। सो कंस्ट्रक्टर एक स्पेशल मेथड है in a class use to create and initialize an object in a class, ठीक है। जब भी इनिशियलाइजेशन होता है ऑब्जेक्ट का तो हम कर सकते हैं। अच्छा एक बात यहाँ पर बोलना चाहूँगा, क्या मैं इसको नेम नहीं कर सकता? हाँ कर सकता हूँ, बिल्कुल कर सकता हूँ, मैं इसको नेम कर सकता हूँ। ये सेल्फ डॉट नेम है, ये नेम है। जब मैं कहता हूँ सेल्फ डॉट नेम तो ये नेम प्रॉपर्टी है इस ऑब्जेक्ट की, और जब मैं नेम कहता हूँ ये एक सिंपल सा टेम्पररी वेरिएबल है जिसको एज एन आर्ग्यूमेंट पास किया जाता है, लोकल वेरिएबल है इनिट फंक्शन के लिए। तो मैं ओसीसी को भी इस तरह से लिख सकता हूँ, नेम ओसीसी, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होना, इसलिए मैंने एन एन ओ इनिशियली लिखा था ताकि आप लोग कंफ्यूज ना हो जाओ। Constructor is invoked automatically when an object of a class is created. A constructor is a unique function that gets automatically called when an object is created. ये हमने देखा कि ऑटोमेटिकली कॉल किया जाता है, hey I am a person, इसीलिए प्रिंट हुआ था। मेन पर्पस क्या है कंस्ट्रक्टर का? वैल्यूज इनिशियलाइज कराना, और ये हमेशा नन रिटर्न करता है, ठीक है। क्या रिटर्न करता है? नन। चलो जी बढ़िया। अब दो तरह के कंस्ट्रक्टर्स होते हैं, एक पैरामीटराइज्ड कंस्ट्रक्टर होता है जिसमें पैरामीटर्स दिए जाते हैं। When the constructor accepts arguments along with self it is known as parameterized constructor. और यहाँ पर मैंने आप लोग को बताया इसका एग्जाम्पल, ठीक है, हमने लिया। और इससे पहले मैंने आपको डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर के बारे में भी बताया था, जिस जो कि आर्ग्यूमेंट नहीं लेता है, सिर्फ सेल्फ लेता है, जिसके अंदर मैंने सिर्फ hey I am a person लिखा था। अगर ये नेम और ओसीसी नहीं लेता तो ये कौन सा फंक्शन, अ, कंस्ट्रक्टर होता? डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर होता। When the constructor doesn't accept any arguments from the object and has only one argument self in the constructor, it is known as default constructor. ठीक है, तो यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया हुआ है जो कि सिर्फ प्रिंट कर रहा है जब भी एक ऑब्जेक्ट बनाया जाता है उस क्लास का, तो ये एक डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर है क्योंकि ये कोई आर्ग्यूमेंट्स नहीं ले रहा है। आई होप कि आप लोगों को समझ में आई ये चीज़ें कि क्या होता है पैरामीटराइज कंस्ट्रक्टर, क्या होता है डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर और कंस्ट्रक्टर इन जनरल क्यों यूज़ किया जाता है। आने वाले वीडियोस में और चर्चा की जाएगी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग की। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.